Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. आपको पता है मैं आपका JKSSB class IV की जो recruitment हो रही है उसका इंग्लिश का पोर्शन कवर करवा रहा हूँ। उसमें से मैंने आपको आर्टिकल्स और डिटरमाइनर्स ऑलरेडी कंप्लीट करवाया है। आज हम SPELLINGS पढ़ने वाले हैं। अच्छा, अगर आपने अभी तक आर्टिकल्स और डिटरमाइनर्स नहीं पढ़ा, आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं quant study की, वहाँ पर आपको इंग्लिश का जो है प्लेलिस्ट मिलेगा, आपको वहाँ पर क्लिक करना है और आपको सारे लेक्चर्स मेरे वहाँ पे मिलेंगे। ठीक है, आज हमने पढ़ना है SPELLINGS। तो SPELLINGS में हमने क्या पढ़ना है, हमने इसमें मतलब स्ट्रैटेजी क्या होगी। आज जो है मैं आपको 20 SPELLINGS दूंगा करने के लिए, जिनके आपने नोट्स बनाने हैं। 20 SPELLINGS जो कि रॉन्गली स्पेल्ड होंगी, फिर, अ, उनको मतलब ठीक करेंगे हम, आप, और आपको वो नोट करनी है, अच्छे से नोट करनी है और आपको वो याद रखनी है। किस तरह से याद रखनी है वो भी हम आगे देखेंगे। ठीक है, अच्छा, उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, क्योंकि आपको जो है नोटिफिकेशंस मिलती रहें जब भी मैं एक नई वीडियो डालूं या फिर कोई भी दूसरे सब्जेक्ट के रिलेटेड कोई वीडियो आए तो आपको जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशन मिले और आप पढ़ पाएँ। ठीक है, ओके, तो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैंने आपके लिए दो क्वेश्चंस डिज़ाइन किए हैं, बनाए हुए हैं। आपने यहाँ पे बोलना है इनमें से कौन सा रॉन्गली स्पेल्ड है। सॉरी, यहाँ पर, अ, गलत, गलती से मैंने क्या दिया है, यहाँ पर जो है, एक सेकेंड, ये जो है यहाँ पर इनकरेक्टली है। ठीक है, आपको बताना है कि यहाँ पर जो है इनमें से गलत स्पेलिंग कौन सी है। ठीक है, इनकरेक्ट स्पेलिंग कौन सी है। ठीक है, तो क्वेश्चन 1 ये दिया है, स्पेलिंग 1 जो दी है इन्होंने मिसचीफ, दूसरी टेम्परेचर, तीसरा वर्ड लवेबल, चौथा वर्ड टॉक्सिक। इनमें से आपको बताना है कि रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड कौन सा है, जिसकी स्पेलिंग गलत है, इनमें से कौन सा वो वर्ड है। ठीक है, आपको वो बताना है। अच्छा, सेकंड क्वेश्चन ये है, आपको कमेंट्स में सबको ट्राई करना है। ठीक है, सभी ट्राई करना ताकि उससे आपकी प्रैक्टिस हो-, अच्छी हो जाती है। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन ये है कि ऑप्शन ए इन्होंने दिया है geometry, option B perimeter, option C circumference, option D radius. आपको ये भी बताना है, यहाँ पे भी क्या बताना है कि कौन सा वर्ड रॉन्गली स्पेल्ड है। ठीक है, ओके, सो नेक्स्ट चलते हैं अब हमारे टॉपिक की तरफ, SPELLINGS। सबसे पहले थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, इसको आप पढ़ सकते हैं अच्छे से। नोट्स बनाने की इसकी ज़रूरत नहीं है, ये मैंने आपको ऐसे समझाने के लिए दिया, दिया है यहाँ पे कि, अ, किस लिए ज़रूरी होती है।
ठीक है, अगर हम स्पेलिंग्स को गल, गल, गलत कर देते हैं तो एक बैड इंप्रेशन पड़ता है रीडर पे, जिसकी वजह से उसको लगता है कि बंदे की इंग्लिश जो है वो अच्छी नहीं है। लेकिन अगर हम वहीं पे स्पेलिंग करेक्ट करते हैं तो मतलब रीडर को लगता है कि नहीं, इसकी इंग्लिश जो है अच्छी है, क्योंकि ये जो है as important as its meaning, मतलब जितना इम्पोर्टेंट मीनिंग है उतना ही इम्पोर्टेंट ये भी है। ठीक है, ओके, चलते हैं हमारे स्पेलिंग्स की तरफ। ठीक है, अच्छा, पहली स्पेलिंग क्या दी है इन्होंने? प्रोफेशनल। ठीक है, पहला वर्ड जो दिया है इन्होंने प्रोफेशनल दिया है, इसकी स्पेलिंग क्या दी है इन्होंने? P R O F E S I O N A L. अच्छा, अगर आपको ऑलरेडी ये कुछ कुछ स्पेलिंग्स आपको पता है तो आप वो भी कमेंट्स में बताएं कि कौन कौन सी स्पेलिंग्स मुझे पता है, और आगे आप बताएं कि हाँ मुझे ये स्पेलिंग पता थी। और जो आपको नहीं पता वो भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और एक बात बताना चाहता हूँ कि नोट्स आप यहीं से बना लीजिए, हालांकि मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करूँगा, लेकिन नोट्स आप यहीं से बना लीजिए ताकि आपको मेमोराइज़ करने में मदद मिलेगी। ठीक है, तो पहली जो दी है P R O F E S I O N A L, यहाँ पर आपको ध्यान रखने वाली चीज़ है ये जो बीच में एस है, ठीक है, ये दो बार आएगा प्रोफेशनल में। ठीक है, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिए हैं मैंने, तो ये आपको ज़रूरी करने हैं। ठीक है, दूसरा जो दिया है इन्होंने N U E M O N I A means pneumonia. ठीक है, निमोनिया की स्पेलिंग गलत दी है इन्होंने, इसको हम ठीक कैसे करेंगे? इसके पहले पी आता है, हालांकि हम पी को प्रोनाउंस नहीं करते यहाँ पे, लेकिन इसके पहले क्या आता है? पी आता है। और एंड पे भी मतलब पी के बाद भी इन्होंने गलत किया है, यहाँ पर क्या गलत किया है? पी एन ई यू, ठीक है, पहले क्या था? यू ई, तो मतलब इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है निमोनिया की? P N E U M O N I A. ठीक है, ये नोट रखें, आपको आ, मतलब मेरे बताने से ही याद रहना चाहिए, लेकिन अगर आप नोट्स बनाएंगे तो आपको ज़्यादा याद रहेगा। ठीक है, अच्छा आगे है सिस्मोलॉजी, तीसरा, ठीक है, सिस्मोलॉजी। यहाँ पर क्या स्पेलिंग दिया है इन्होंने? S E S I M O L O G Y, ये तो सेसिमोलॉजी बनता है। ठीक है, मतलब इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है? एस ई आई एस, क्या? S E I S M O L O G Y, ठीक है, सीस्मोलॉजी।
ठीक है। अच्छा, चौथी एग्जाम्पल क्या है? लाइकेबल, ठीक है। लाइकेबल की स्पेलिंग जो है ये करेक्ट अगर करनी हो तो एल आई के ई जो होता है वो लाइक होता है, ई को हमें यहाँ पे कट करना पड़ता है, तब हम अगर हमने लाइकेबल लिखना है तो ई को हमने यहाँ पे सीधा कट कर देना है, ठीक है। लाइक एबल मतलब लाइकेबल, ठीक है। तो करेक्ट स्पेलिंग क्या है इसका? L I के ए बी एल ई। अच्छा, क्वेश्चन नंबर फाइव यानी कि स्पेलिंग नंबर फाइव, इमेच्योर, ठीक है। A M U T U R E, amateur, ठीक है। यहाँ पर जो है स्पेलिंग रॉन्गली है, इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है? A M A T E U R, ठीक है। A M A T E U R आपको याद रखना है। अच्छा, जिस जिसको समझ आ रहा है वो कमेंट्स में बताएं कि हमें पूरा समझ आ रहा है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप कमेंट्स में बताएं, नेक्स्ट जो वीडियो होगी वो उसी हिसाब से बनाई जाएगी, ठीक है। अच्छा, सिक्स जो एग्जाम्पल है वो क्या है? एग्जैजरेट। एग्जैजरेट की करेक्ट स्पेलिंग क्या है, मतलब रॉन्ग स्पेलिंग क्या दी है इन्होंने? E X A G E double R A T E, but actual में इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है? ई एक्स ए डबल जी, ठीक है। आपको याद रखना है एग्जैजरेट जो है उसका डबल जी है, ना कि डबल आर, ठीक है। E X A double G E R A T E, note करके आप रखें, अभी से नोट करके रखें, और अगर आपको खुद आती हैं आप कमेंट्स में बताएं, ठीक है, जिस जिसकी आपको आती है, ठीक है। आगे है प्लेटू। प्लेटू, अब इसकी स्पेलिंग क्या दी है उन्होंने? P L A T U E, तो इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है? P L A T E A U. अब जियोग्राफी में तो हम इसको बार बार पढ़ते ही हैं, तो उस हिसाब से आपको याद रखना है कि हम इसको जियोग्राफी में पढ़ते हैं, तो प्लेटू की स्पेलिंग ये है, आपको बार बार वहाँ पे भी रिपीट होती है, तो आपको क्या करना होता है, जब भी आप रीडिंग करते हैं ना तो आपको ध्यान रखना होता है वहाँ पे भी वर्ड्स का, ठीक है। तो चलो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ स्पेलिंग्स जो भी इम्पोर्टेंट है। अच्छा अच्छा, नेक्स्ट जो इसमें हम पढ़ रहे हैं वो कौन सी है? एकोमोडेशन, ठीक है। वो वर्ड कौन सा है? वो वो एकोमोडेशन वर्ड है। इसकी जो है हमने करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। यहाँ पर रॉन्गली स्पेल्ड है ये, जो कि है A C C O M O D A T I O N, ठीक है। ये जो है रॉन्गली स्पेल्ड है। अब इसमें क्या ध्यान रखना है हमने, इसमें हमने ये ध्यान रखना है कि एक सेकंड मैं ब्रश से आपको बताता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर जो है आपको डबल एम दिखेगा और यहाँ पर भी आपको डबल सी, लेकिन यहाँ पर आपको खाली डबल सी दिखेगा और यहाँ पर एम जो है वो अकेला दिखेगा, ठीक है। इसका मतलब इसकी जो है डबल सी भी आता है, डबल एम भी आता है, मतलब करेक्ट कौन सी हो गई हमारी, ये वाली, ठीक है, एकोमोडेशन, ठीक है। जैसे हमारी पहली मतलब ये इसमें ये वाली थी, ये वाली थी, मैंने आपको टिक करके नहीं बताया, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये वाली और ये वाली, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट बात करते हैं अचीव की, ठीक है। अचीव की स्पेलिंग, करेक्ट स्पेलिंग जो है वो क्या है, A C H E I V E, ठीक है। यहाँ पर A C H E I V E बताया है, ठीक है। आपको करेक्ट स्पेलिंग कौन सा करना है, A C H I E V E, मतलब आई आपको पहले लगाना है फिर ई वी ई, आई पहले और E V E. A C H को पहले आप अलग करो, फिर आई, फिर ई वी ई, ठीक है। ये आई का ध्यान रखना है आपको, एक सेकेंड, आई का जो है यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर क्या आएगा correct answer, A C H I E V E जो है करेक्ट स्पेलिंग है, और A C H E I V E जो है ये रॉन्ग है, ठीक है। अच्छा उसी तरह से हम अक्रॉस, ठीक है, यहाँ पर स्पेलिंग जो है यहाँ पर डबल सी बताया है इन्होंने यहाँ पे और डबल एस, ठीक है। ये जो है जो स्पेलिंग्स में आपको क्या देखना होता है ज़्यादातर, डबल एम जो मतलब डबल लेटर्स होते हैं वो यूज़ होते हैं, मतलब उन्हीं के हिसाब से कंफ्यूजिंग जो है स्पेलिंग्स होती है। आपको देखना है कि किस वर्ड में डबल होती है, किस वर्ड में सिंगल जो है लेटर्स होते हैं, ठीक है। अच्छा अक्रॉस में यहाँ पर क्या बता रहा है टेंथ में, A double C R O double S, लेकिन इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या होती है, ए और सी जो है सी डबल नहीं होता, लेकिन डबल एस जो है वो डबल होता है, मतलब एस जो है वो डबल होता है। इसका मतलब करेक्ट कौन सा है, A C R O double S. आप अब भी जो है इसको नोट कर लें साथ साथ में, ताकि आपको ये बहुत काम आने वाली है आगे, ठीक है। अच्छा टेन कर लिया हमने, अभी टेन बाकी बची हैं हमारी, वो भी हम कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में अच्छा अलेवेंथ क्या है हमारे पास, अपेरेंटली वर्ड जो है हमारा वो है अपेरेंटली। इसकी स्पेलिंग इन्होंने दी है A double P A R A N T L Y. अब यहाँ पर दूसरा फंडा है, ठीक है, मतलब जो लेटर है वो ही अलग है यहाँ पे, ठीक है। बात करते हैं इसकी, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो E N T L Y, मैं थोड़ा नीचे लगा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, E N T L Y, और वहाँ पे क्या है A N T L Y, मतलब अपेरेंटली की स्पेलिंग जो है E N T L Y, बाकी आपको कुछ चेंज नहीं करना है, ठीक है, A double P A R E N T L Y, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा है। ओके, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, अपीयरेंस। अपीयरेंस यहाँ पर क्या दिया है, A double P E A R E N C E, लेकिन इसकी एक्चुअल में क्या है, A double P E A R A N C E, मतलब यहाँ पर ए एन सी ई, ठीक है, मतलब ये जो ए है ये मतलब इनको डिफ्रेंशिएट करता है इन दोनों को, मतलब अपीयरेंस में क्या आता है ए एन सी ई, आपको ये याद रखना है। और इसको आप बार बार आपको मैं आप बता रहा हूँ कि आप नोट करके रखें ताकि आपको याद रहे, ठीक है। जब अम, हम ये कंप्लीट करेंगे तीनों तो मैं एक क्विज़ लूँगा टेलीग्राम चैनल पे आपका स्पेलिंग्स का, क्योंकि ये बहुत इजी है याद रखना। तो अगर आप याद नहीं रखेंगे तो आपको लॉस हो जाएगा बहुत ज़्यादा, ठीक है। उसके बाद आर्ग्यूमेंट, ठीक है, argument A R G U E M E N T, इन्होंने इस तरह से लिखा है, बट इसकी राइट स्पेलिंग क्या है, A R G U M E N T. E जो है ये आपको सीधा हटा देना है, मतलब ई जो है ये नहीं है। आर्ग्यूमेंट की spelling simply A R G U M E N T है, ठीक है। ओके, उसके बाद बात करते हैं हम असैसिनेशन की, ठीक है। असैसिनेशन, इसकी spelling A double S A S I N A T I O N, जैसे इसमें भी जो है डबल वर्ड का वो फंडा है, यहाँ पर डबल सॉरी डबल वर्ड का नहीं डबल लेटर का, देखिए यहाँ पर जो है एस एस और एस है, यहाँ पर क्या है खाली एस, लेकिन यहाँ पर एस एस और यहाँ पर भी एस एस, मतलब यही दो डिफरेंस हैं इन दोनों में, यही एक डिफरेंस है एक्चुअली। तो इसकी स्पेलिंग जो है असैसिनेशन की करेक्ट स्पेलिंग आपको क्या लिखनी है, A double S A double S I N A T I O N, मतलब A double S A double S, easy कितना सिंपल है, ए डबल एस और A double S I N A T I O N, I nation, ठीक है, असैसिनेशन। उसी तरह से हम बेसिकली, बेसिकली जो है यहाँ पर स्पेलिंग क्या दी है, B I S B A S I C L Y, ठीक है, लेकिन इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है, B A S I C A double L Y, ठीक है। मतलब यहाँ पर जो है आई लगाया है उन्होंने, सी ए भी नहीं लगाया है यहाँ पर इन्होंने, और डबल एल भी नहीं यूज़ किया है, खाली एक एल यूज़ किया है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद बिलीफ, बिलीव की spelling B E L E I V E लिखी है इन्होंने, लेकिन इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या होती है? बी ई एल आई आपको याद रखना है, ठीक है, बी ई एल आई, उसके बाद ई वी ई अलग से, बिलीव बन गया बिलीव, बी ई एल आई आप अलग से याद रखेंगे, ठीक है, <clears throat> बी ई एल आई आप अलग से याद रखेंगे और ई वी ई अलग से याद रखेंगे। अगर आप इनको मतलब तोड़ तोड़ के देखेंगे तो बहुत इजी हो जाता है, ठीक है, आपको मतलब खुद ही फिर स्पेलिंग्स बनाना आ जाता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद है डायलेमा, डायलेमा, ठीक है, इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है, मतलब रॉन्ग क्या दी है इन्होंने पहले, D I L E M N A, लेकिन इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है, D I L E M M A, ठीक है, डबल एम, यहाँ पर डबल एम दिया है इन्होंने, लेकिन यहाँ पर क्या है, रॉन्ग जो है इसकी स्पेलिंग क्या है, एम एन इन्होंने लिखा है, जो कि गलत है, ठीक है, जो बिल्कुल आपको करेक्ट नहीं है, ठीक है। उसके बाद डेफिनेटली, डेफिनेटली में आप देख सकते हैं यहाँ पर डी, यहाँ पर इन्होंने क्या दिया है, D E F E N I T E L Y, T E L Y, right, लेकिन यहाँ पर इसकी करेक्ट स्पेलिंग क्या है, डी ई एफ आई, इतना याद रखना है आपको, D E F I N I T E L L Y, ठीक है, डेफिनेटली। उसके बाद फर्दर, फर्दर, फर्दर की स्पेलिंग इन्होंने क्या दी है, F U R T H A R, further की स्पेलिंग एंड पे क्या लिखा है इन्होंने, ए आर, लेकिन इसकी करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है, ई आर, ठीक है, मतलब इतना ही आपको याद रखना है फर्दर। अच्छा, नेक्स्ट क्या है, ऑकर्ड, ऑकर्ड की स्पेलिंग इन्होंने क्या दी है, O double C U R E D, लेकिन यहाँ पर भी क्या है वही, यहाँ पर हम देख सकते हैं यहाँ पर दो हैं, ठीक है, दो आर हैं, यहाँ पर दो सी हैं, दो बार हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या आप यूज़ करेंगे, मतलब स्पेलिंग कौन सी करेक्ट हो जाएगी आपकी, O double C U double R E D, ये आपकी करेक्ट स्पेलिंग हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट बात करते हैं प्रेफर्ड। प्रेफर्ड की स्पेलिंग क्या होती है, P R E F E double R E D, लेकिन इन्होंने क्या स्पेलिंग दी है, P E R E F E R E D. यहाँ पर इन्होंने किसी भी जो है, अ, अ, लेटर को डबल नहीं किया। यहाँ पर जो है प्रेफर्ड में जो स्पेलिंग है एक्चुअल में, उसमें इन्होंने डबल किया है, ठीक है, P R E F E double R E D. Note करके ज़रूर रखना, ठीक है। पहली बार अगर आप समझ भी रहे हैं तो दूसरी बार आप वीडियो को देखना और देखते देखते नोट भी कर लेना, ठीक है। अच्छा, लास्ट क्या है हमारा, वैक्यूम।
ठीक है, वैक्यूम की स्पेलिंग क्या होती है? V A C U U M, लेकिन यहाँ पे क्या लिखी है? V A double C U M. ये जो है रॉन्ग स्पेलिंग है और ये जो है राइट स्पेलिंग है। ठीक है, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नोट्स कह रहा हूँ मैं आपको बार बार, एंड पे भी कहूँगा कि आप नोट्स बना लीजिए, because it's very important to make the notes, to memorise the things. ठीक है, और समझ तो आपको आ ही गया होगा, अगर नहीं आया है तो आप कमेंट्स में बताइएगा। ठीक है, तो okay, thank you very much for watching. I will see you in the next video. Bye bye, take care.